प्रश्नावली तीन दशमलव दो का ये दूसरा वीडियो यानी part two video. Part one video में आपने प्रश्न संख्या एक से प्रश्न संख्या चार का हल देखा था। अब हम प्रश्न संख्या पाँच और प्रश्न संख्या छः बनाएँगे। सबसे पहले हम ले रहे हैं प्रश्न संख्या पाँच। छब्बीस हजार दो सौ चौवालीस में कौन सी सबसे छोटी संख्या से विभाजित किया जाए ताकि भागफल पूर्ण घन संख्या बन जाए? उस भागफल का घनमूल निकालिए। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस तरह के प्रश्नों में हम इसका अभाज्य गुणनखंड करते हैं। ये हमने करके रखा है, आप खुद से इसे करेंगे और आप सीख चुके हैं अभाज्य गुणनखंड करना। अब हम इस छब्बीस हज़ार दो सौ चौवालीस बराबर हम इस गुणनखंड को, अभाज्य गुणनखंड को लिखते हैं। तो ये है, इसे हम लिख सकते हैं दो गुना दो गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन। कितनी बार है तीन देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब हम इस अभाज्य गुणनखंड में त्रिक बनाने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कितने त्रिक बनते हैं। इस तरफ से बनाते हैं इस बार, एक त्रिक ये हो गया, एक त्रिक ये हो गया, लेकिन इस तीन का त्रिक नहीं बन रहा है और इस दो का भी त्रिक नहीं बन रहा है। अगर आ, इस संख्या को हम इस तरह से भाग दें कि ये सब ये आ, कट जाए, ये हट जाए, ये दो गुना दो गुना तीन गुना तीन हट जाए, तो ये पूर्ण घन संख्या बन जाएगा, क्योंकि यहाँ दो त्रिक रहेगा। अतः अभीष्ट संख्या जिससे सबसे छोटी है, अभीष्ट सबसे छोटी संख्या, हाँ इसे फिर से लिखते हैं, अभीष्ट सबसे छोटी संख्या। जिससे छब्बीस हज़ार दो सौ चौवालीस में भाग दिया जाना है। तो ये हो जाएगी हमारी दो गुना दो गुना तीन गुना तीन, इनके त्रिक नहीं बन रहे थे तो ये हो गया दो दूनी चार तिहाई बारह तिहाई छत्तीस। तो हम इसे छत्तीस से भाग देंगे अगर इस छब्बीस हज़ार दो सौ चौवालीस में, तो ये पूर्ण घन संख्या बन जाएगी। तो ये जो पूर्ण घन संख्या होगी वो क्या होगी? पूर्ण घन संख्या ये हो जाएगी छब्बीस हज़ार दो सौ चौवालीस बटे छत्तीस। तो ये हमारा आ जाता है सात सौ उनतीस। आप खुद से भाग करके देखें, सात सौ उनतीस। और सात सौ उनतीस का घनमूल ये क्या होगा? सात सौ उनतीस का हम यहाँ पर गुणनखंड लिखते हैं, अभाज्य गुणनखंड। तो ये हो गया तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन, अर्थात ये एक त्रिक और ये एक त्रिक। तो ये हो गया, इससे एक बाहर आया तीन और इससे एक तीन, ये तीन तिहाई नौ। तो यहाँ है उस भागफल का घनमूल, घनमूल निकालिए। तो भागफल का हमने घनमूल निकाला, ये आ गया, गया हमारा नौ। प्रश्न संख्या छः, इसमें दो प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है सात सौ चौरानवे में कौन सी सबसे छोटी संख्या जोड़ी जाए ताकि योगफल पूर्ण घन संख्या बन जाए। प्राप्त पूर्ण घन संख्या का घन मूल निकालिए। आइए इसे हल करते हैं। हम लोग जानते हैं चूंकि सात सौ उनतीस से बड़ी है सात सौ चौरानवे और सात सौ चौरानवे से बड़ी है एक हज़ार, लेकिन सात सौ उनतीस क्या है? नौ का घन, और सात सौ चौरानवे से ये जो बड़ी है एक हज़ार, ये क्या है? ये दस का घन है। तो हम लोग देख रहे हैं कि सात सौ चौरानवे से जो अगली पूर्ण वर्ग संख्या है वो है एक हज़ार। तो अगर हम इसमें इतना जोड़ें कि ये एक हज़ार हो जाए तो यह पूर्ण घन संख्या बन जाएगी। अगली पूर्ण संख्या एक हज़ार है, इसलिए आ, वांछित छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या जो हमें चाहिए सबसे छोटी संख्या, ये हो जाएगी एक हज़ार घटाओ सात सौ चौरानवे। तो इसे हम घटाते हैं, दस से चार हो गया, दस से चार छः, और ये हो गया नौ, नौ से नौ गया शून्य, और ये हो गया नौ, तो नौ से सात गया दो सौ, दो सौ छः। तो अगर हम दो, सात सौ चौरानवे में दो सौ छः जोड़ देंगे तो एक हज़ार बन जाएगी, और आ, फिर एक हज़ार हमारा पूर्ण घन संख्या बन जा रहा है। अब ये तो हमारा निकल गया कि कितना जोड़ा जाए। अब है आ, पूर्ण घन संख्या का घनमूल निकालिए। इसलिए पूर्ण घन संख्या हमारा एक हज़ार है, इसका घनमूल अभाज्य गुणनखंड करते हैं, दस गुना दस गुना दस अर्थात दस। तो हमारा उत्तर क्या हो गया, दो सौ छः जो हमें जोड़ना है उसमें सात सौ चौरानवे में, और फिर जो घनमूल है पूर्ण घन संख्या का ये है दस। प्रश्न संख्या छः का दो, सात सौ चौरानवे में कौन सी सबसे छोटी संख्या घटाई जाए ताकि प्राप्त संख्या पूर्ण घन संख्या बन जाए? प्राप्त संख्या का घनमूल निकालिए। प्रश्न संख्या एक की तरह फिर से हम देखते हैं, चूंकि सात सौ उनतीस से बड़ी है सात सौ चौरानवे और इससे बड़ी है एक हज़ार। यहाँ सात सौ उनतीस क्या है, नौ का घन, और ये है सात सौ चौरानवे, और ये दस क्या है, एक हज़ार क्या है, दस का घन। तो हम लोग देख रहे हैं सात सौ चौरानवे से ठीक पहले वाली जो पूर्ण घन संख्या है वो सात सौ उनतीस है। तो हमें यही प्राप्त करना है कि सात सौ चौरानवे से हम कितना आ, कौन सी सबसे छोटी संख्या घटा दें ताकि ये सात सौ उनतीस मिल जाए। आ, इसे फिर से लिखते हैं इस तरह से, इसलिए सात सौ चौरानवे से ठीक पहले वाली ठीक पहले वाली पूर्ण घन संख्या ये है सात सौ उनतीस। इसलिए जो हमें चाहिए वांछित सबसे छोटी संख्या, ये हो जाएगी सात सौ चौरानवे से हम सात सौ उनतीस घटाएंगे, यही हमारी सबसे वांछित होगी। आ, तो ये चौदह से नौ घटाएंगे तो ये हो गया पाँच और ये फिर आठ बज गया, आठ से दो गया छः और ये सात से सात तो शून्य हो गया। अर्थात सात सौ चौरानवे से हम पैंसठ घटा दें तो ये सात सौ उनतीस मिलेगी, जो कि पूर्ण घन संख्या है। अब हमें इस प्राप्त संख्या का घनमूल भी निकालना है। तो प्राप्त संख्या का घनमूल, ये प्राप्त संख्या हमारी है सात सौ उनतीस, तो इसका घनमूल हम लोग जान रहे हैं, ये होगा नौ। तो हमारा उत्तर क्या हो गया, दो चीज़ में मांगा गया था, सबसे छोटी संख्या जो घटाना है ये हमारा आ गया पैंसठ, और जो पूर्ण घन, पूर्ण संख्या का जो घनमूल था वो आ गया नौ।